सावधान प्रारंभ करते हैं। <clears throat> जय श्री ओम नमो सिद्धेभ्यः। <clears throat> नमो अरिहंताणं, नमो सिद्धाणं, नमो आयरियाणं, नमो उवज्झायाणं, नमो लोये सब साहूणं। मंगलं भगवान वीरो, मंगलं गौतमो गणे, मंगलं कुंद कुंदार्यो, जैन धर्मोस्तु मंगलम। सर्वमंगल मांगल्यं सर्वकल्याणकारकं प्रधानं सर्वधर्माणां जैनं जयतु शासनम्, जैनं जयतु शासनम्। तज्जयति परम ज्योति समं समस्तेरिनन्त पर्याय दर्पण तल इव सकला प्रतिफलति पदार्थ मालिका यत्र परमागमस्य जीवं निषेध जात्यन्ध सिन्धुर्विधानं सकल नैबिलसितानां विरोधिमथिनं नमाम्यनेकान्तम्। आचार्य अमृतचंद देव द्वारा विरचित यह इष्टोपदेश नामक ग्रंथ, जो कि 226 श्लोकों में निबद्ध है और 226 श्लोकों के माध्यम से जो हमें पुरुषार्थ सिद्धि का उपाय बता रहा है, ऐसा यथा नाम तथा गुण को प्राप्त और उस ज्ञायक को दिखाने वाला, उस वस्तु स्वरूप की प्राप्ति कराने वाला, ऐसा यह अद्भुत व अनुपम ग्रंथ, उसकी हम यहाँ पर चर्चा कर रहे हैं। चर्चा चल रही है हमारी श्रोता के स्वरूप पर कि श्रोता कैसा होना चाहिए। पहले कहा कि श्रोता कैसा नहीं होना चाहिए, कि व्यवहार को निश्चय मानने वाला श्रोता नहीं है, व्यवहार को निश्चय मान लेने वाला श्रोतापने का अधिकारी नहीं है, उसके लिए देशना नहीं है। और निश्चय को प्राप्त क्यों कर लेता है, व्यवहार को निश्चय क्यों मान लेता है? क्योंकि निश्चय को जानता नहीं है, इसलिए व्यवहार को निश्चय मान लेता है। तो फिर कैसे श्रोता होने चाहिए, कैसे क्या गुण होना चाहिए श्रोताओं का, उसकी चर्चा यहाँ आठवें नंबर के श्लोक में आचार्य अमृतचंद देव कर रहे हैं।
देखो क्या कह रहे हैं, यहाँ प्रश्न उत्पन्न होता है कि ऐसा श्रोता भी उपदेश के योग्य नहीं है, तो फिर कैसे गुण संयुक्त श्रोता होना चाहिए? इसका उत्तर देते हैं। व्यवहार निश्चयो या प्रबुद्ध तत्त्वेन भवति मध्यस्थ प्राप्नोति देशनाया स एव फलम विकलम शिष्या। क्या कह रहे हैं, जो जीव व्यवहार निश्चयो या प्रबुद्ध तत्वेन भवति मध्यस्था, मध्यस्थपना चाहिए। जो जीव व्यवहार ने और निश्चय ने को वस्तु स्वरूप से यथार्थ रूप से जानकर मध्यस्थ होता है, अर्थात निश्चय नय और व्यवहार नय के पक्षपात से रहित है, रहित होता है, वह ही शिष्य उपदेश का अविकलम संपूर्ण फलम प्राप्नोति, फलम को प्राप्त करता है। अर्थात ऐसे ही जीव को श्रोतापना शोभा देता है और ऐसा ही जीव उस उपदेश के फल को प्राप्त करता है। मीन्स उसके बिना कोई उपदेश के फल को प्राप्त नहीं कर सकता। कब तक? जब तक मध्यस्थपना ना हो जाए। निश्चय और व्यवहार में मध्यस्थ होता है, इसका यदि दूसरे शब्दों में कहें तो निश्चय और व्यवहार में मध्यस्थ होना अर्थात द्रव्यानुयोग और चरणानुयोग में मध्यस्थ होना, अर्थात और कहें तो चारों अनुयोगों में मध्यस्थ होना। निश्चय नय और व्यवहार नय में मध्यस्थ होने का अर्थ है कि चारों अनुयोगों में मध्यस्थ होना और द्रव्यानुयोग चरणानुयोग में मध्यस्थ होना। कि यदि क्या करता है ये नय का पक्ष लेके, एक जीव द्रव्यानुयोग का पक्ष लेके बैठ गया तो उसने चरणानुयोग को छोड़ दिया, और एक जीव चरणानुयोग का पक्ष लेके बैठ गया तो उसने द्रव्यानुयोग को छोड़ दिया। तो यहाँ कहना है ये ऐसे दोनों प्रकार के जीव को उपदेश का फल नहीं मिलने वाला, ऐसे दोनों प्रकार के जीव श्रोतापने के अधिकारी नहीं है, उनके लिए श्रोतापना शोभा नहीं देता। और ये तीसरे प्रकार के जीव हैं जो द्रव्यानुयोग को भी धारण करते हैं और चरणानुयोग को भी धारण करते हैं और उसके बाद भी श्रोतापने का अधिकारी नहीं है। ये तीसरे प्रकार के जीव हैं जो दोनों को धारण तो करते हैं, तो भी दोनों को धारण करने के बाद भी श्रोतापना शोभा नहीं देता, क्योंकि द्रव्यानुयोग को द्रव्यानुयोग रूप, चरणानुयोग को चरणानुयोग रूप, या कहें निश्चय को निश्चय रूप और व्यवहार को व्यवहार रूप ग्रहण नहीं करते। ग्रहण दोनों को करते हैं लेकिन दोनों को निश्चय को निश्चय रूप और व्यवहार को व्यवहार रूप जानकर ग्रहण नहीं करते, इसीलिए उनके मध्यस्थ पना नहीं है।
इसीलिए उनके मध्यस्थपना नहीं है, क्योंकि मध्यस्थपना चाहिए। और मध्यस्थपना कब आएगा? कि मध्यस्थपना आएगा जब निश्चय और व्यवहार की भली भांति समझ होगी। इसलिए क्या कहा है यहाँ पे? वस्तु स्वरूप से यथार्थ जानकर जो मध्यस्थ होता है। मध्यस्थ कौन होगा? जो वस्तु स्वरूप से दोनों नयों को यथार्थ रूप से जानेगा। कि ऐसा नहीं है कि कल कहा था ना बनारसी दास जी के दोहे से कि ऐसा नहीं है कि एक कह रहा है बिना ज्ञान के हो जाएगा काम और एक कह रहा है बिना क्रिया के हो जाएगा। तो ज्ञान और क्रिया का सुमेल चाहिए। निश्चय और व्यवहार में मध्यस्थपना अर्थात ज्ञान और क्रिया में मध्यस्थपना चाहिए। ऐसा नहीं है, देखो एक जीव क्या किया, इन पक्षपाती ने क्या किया, ये जो निश्चय न्याय के पक्षपाती हैं और व्यवहार न्याय के पक्षपाती, उन्होंने क्या किया, जो व्यवहार न्याय के पक्षपाती हैं उन्होंने स्वाध्याय को अलग कर दिया। जो व्यवहार न्याय के पक्षपाती उन्होंने स्वाध्याय को किनारा कर दिया और क्रिया में लग गए, अर्थात ज्ञान को किनारे कर दिया और क्रिया में लग गए। और निश्चय न्याय के पक्षपाती कैसे हैं कि उन्होंने क्रिया को किनारे कर दिया और ज्ञान में लग गए, बोले क्रियाओं से कुछ होता नहीं है। अब उन्होंने व्रत तप आदि के पूजन आदि के जो षट आवश्यक कहे हैं, मैं ऐसा कहूं मैं कि जो निश्चय व्यवहार के पक्षपाती हैं उन्होंने षट आवश्यक में से पाँच आवश्यक ले लिए, और जो निश्चय का पक्षपाती है उसने एक आवश्यक ले लिया, एक ही आवश्यक है वह स्वाध्याय, बाकी और आवश्यक नहीं है। देव पूजा, गुरु उपासती, संयम तप आदि दान आदि की आवश्यक नहीं है, इन, इनकी कोई जरूरत नहीं है। किसकी जरूरत है कि बस ये स्वाध्याय करो बस। तो यहाँ कह रहे हैं पक्ष है तुम्हें, मध्यस्थपना नहीं है तुम्हारा, ये निश्चय और व्यवहार में मध्यस्थपना नहीं है। कि जो निश्चय और व्यवहार का मध्यस्थपना है वो पूजन भी करता है, गुरु उपासना भी करता है, संयम भी रखता है, व्रत तप भी करता है, दान आदि भी करता है, सारे काम करता है। अर्थात निश्चय और व्यवहार का जो मध्यस्थपना जिसके होता है, जिसको कह रहे हैं कि श्रोतापना शोभा देता है, उसके सारे कार्य होते हैं। ऐसा नहीं है कि हमने एक कार्य किनारे कर दिया कि इससे क्या होता है, क्रिया को करने से क्या होता है, कि क्रिया को कर, यदि आपने ऐसा कहा कि इस क्रिया को करने से क्या होता है, पूजन करने से क्या होता है, पूजन करना तो अब देखो हम पूजन करते हैं तो परिणाम नहीं लगते हमारे, हमारे पास लॉजिक भी है कि हम देखो द्रव्य पूजा करने से तो हो गया कि नहीं, द्रव्य पूजा करते हैं तो क्या होता है कि द्रव्य पूजा करते हैं तो परिणाम नहीं टिकते, कि द्रव्य पूजा करते हैं तो परिणाम नहीं टिकते, तो स्वाध्याय करने परिणाम टिकते हैं आपके। इसका मतलब आपने कर्तव्य पाला हुआ है कि इससे हमारे परिणाम टिकेंगे, इससे नहीं टिकेंगे। कि अरे परिणाम तो टिकने होंगे तो उससे भी टिकेंगे, लेकिन तुम उसको भली भांति नहीं करते इसलिए परिणाम नहीं टिकते।
मीन्स हमको मध्यस्थपना चाहिए, मध्यस्थपना द्रव्यानुयोग और चरणानुयोग का मध्यस्थपना चाहिए। कि ऐसा नहीं, ऐसा नहीं चलेगा कि नहीं इसको ये तो कोई मतलब की नहीं है। कोई ऐसा भी कहता है क्रियाओं से क्या होता है, देखो बंद तो अभिप्राय से होता है, हमारा अभिप्राय तो नहीं है ऐसा कि बंद अभिप्राय से होता है, लेकिन बंद क्रिया से भी होता है। क्रिया से कैसे होता है बंद? कि तुम्हारी क्रिया से पता चला हमें तुम्हारे परिणाम कैसे हैं, तुम्हारे परिणाम कितने कठोर हैं। इन क्रियाओं से पता चला कि परिणामों की कठोरता कितनी है, और परिणामों की कठोरता से पता चला कि अभिप्राय कितना विपरीत है। इसलिए कहा क्रियाओं से बंद है, क्योंकि हमें पता चला। आपने कहा ये इसको करने से कुछ नहीं होता, पूजन आदि करने से कुछ नहीं होता। आपने पूजन आदि को ही कहा तो हमें पता चल गया कि आपके परिणाम कैसे हैं, और परिणामों से हमें पता चल गया कि आपका अभिप्राय कैसा है। आपका अभिप्राय मध्यस्थपना नहीं है, आपके अभिप्राय में निश्चय और व्यवहार का, और मध्यस्थपना नहीं है इसका अर्थ है जिनवाणी को सुनने के भी पात्र नहीं है। इसलिए यहाँ लिखा श्रोतापना शोभा नहीं देता उसको जिसके मध्यस्थपना नहीं है। तो द्रव्यानुयोग और चरणानुयोग का बहुत भली भांति मध्यस्थपना चाहिए। मैं इस पर बात नहीं करूंगा, इस पर बात करूंगा तो पूरा समय चाहिए। द्रव्यानुयोग चरणानुयोग का मध्यस्थपना कैसा होना चाहिए, अभी हमें चरणानुयोग की खबर ही नहीं है, अभी हम चरणानुयोग को पालन करना ही नहीं चाहते, बस मोटा मोटा पाल लिया चरणानुयोग, मोटा मोटा चरणानुयोग पाल के संतुष्ट हो गए। और यदि और थोड़ा अंदर जाके बात करो तो हमको लगता है अरे इसमें तो टाइम वेस्ट करना है, ये तो टाइम वेस्ट करना है। कि टाइम वेस्ट करना नहीं है, आपको वो टाइम वेस्ट करना लग रहा है ना, इससे पता चला परिणाम आपके कैसे हैं और अभिप्राय आपका कैसा है। हमको लगता है कि अरे इसी में लगे रहेंगे क्या लोग, जब चरणानुयोग की बात आती है लोग कहते हैं इसी में लगे रहेंगे क्या हम पूरे दिन, पूरे दिन इसी में लगे रहेंगे तो फिर हम स्वाध्याय कब करेंगे? भाई हमने कहा भाई रसोई में ऐसा चरणानुयोग के अनुसार ऐसे काम होना चाहिए, तो घर में चरणानुयोग के अनुसार ऐसे ऐसे काम होने चाहिए। तो कोई ये कहे कि हम इसी में लगे रहेंगे तो स्वाध्याय कब करेंगे, इसका अर्थ है कि आपने ना निश्चय को जाना है ना व्यवहार को जाना है, मध्यस्थपना नहीं है आपका। अरे पानी छानना स्वाध्याय है, पानी छानना स्वाध्याय है, उसकी मी से एक एक क्रिया चरणानुयोग की एक एक क्रिया जिनवाणी का स्वाध्याय है। हमको लगता है कि स्वाध्याय कब करेंगे, इसका अर्थ क्या है, हमने कुछ एक विशिष्ट क्रिया को स्वाध्याय करना माना हुआ है। इससे हमको पता चला कि आप ना निश्चय को जानते हैं ना व्यवहार को जानते हैं। जो ऐसा करते हैं वो ना निश्चय को, मध्यस्थपना नहीं है उनके। यहाँ कह रहे हैं मध्यस्थपना चाहिए, कि मध्यस्थपने का क्या अर्थ है कि मध्यस्थपना चाहिए, वो उसने ना निश्चय को जाना है ना व्यवहार को जाना है। निश्चय के चक्कर में व्यवहार को छोड़ दिया और व्यवहार को छोड़ दिया, ना निश्चय को पकड़ा ना व्यवहार को पकड़ा, किसी को भी नहीं पकड़ा उसने, दोनों को ही नहीं पकड़ा। और जिसने व्यवहार निश्चय को पकड़ रखा है उसने दोनों को नहीं पकड़ा, और जिसने व्यवहार को पकड़ रखा है उसने भी दोनों को नहीं पकड़ा। वो ये कह रहे हैं मध्यस्थपना चाहिए, श्रोतापना का मुख्य लक्षण है ये, इसके बिना श्रोतापना श्रोतापना का अधिकारी नहीं है।
एक ही चीज में स्वाध्याय है, एक ही मीन्स कोई लाइन आती है, जहां तहां जिनवाणी फैली। आपने पढ़ी होगी रचना में लाइन है ये, जहां तहां जिनवाणी फैली, कि जिनवाणी कहाँ नहीं है, जिनवाणी हर जगह है। बस हमने जिनवाणी किसको समझ रखा है, जो सामने ग्रंथ है वही जिनवाणी है। इसको पढ़ेंगे तो स्वाध्याय होगा, नहीं तो स्वाध्याय नहीं होगा। कि जहां तहां जिनवाणी फैली, हर जगह जिनवाणी फैली है। अब लेकिन हमें पता होना चाहिए कि चीज से क्या ग्रहण करना है, तो जिनवाणी है हर जगह। और यदि हमको पता नहीं है कहाँ से क्या किस प्रकार ग्रहण करना है, तो फिर हमारे लिए जो सामने शास्त्र वो भी जिनवाणी नहीं है वास्तव में। यदि हमें यही नहीं पता है कहाँ से क्या ग्रहण करना है, प्रयोजन क्या है हमारा, उस प्रयोजन की सिद्धि कहीं से भी की जा सकती है। उस प्रयोजन की सिद्धि कहीं से की जा सकती है, लौकिक कथाओं से की जा सकती है, कहीं से भी की जा सकती है उसकी सिद्धि। प्रयोजन पता होना चाहिए। लेकिन हम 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 क्या है, शब्द मिलेच्छ हैं। शब्द मिलेच्छ हैं तो हम एक पर्टिकुलर क्रिया करने वाले को ऐसा देखते हैं कि ये तो बिल्कुल हे है। एक पर्टिकुलर क्रिया करने वाले को तो हमने क्या मान लिया, हे, और अपने आप को क्या मान लिया, हम तो स्वाध्याय करते हैं। कि मध्यस्थपना नहीं है तुम्हारा। ये द्रव्यानुयोग और चरणानुयोग का मध्यस्थपना नहीं है। द्रव्यानुयोग चरणानुयोग का मध्यस्थपना अर्थात निश्चय व्यवहार का मध्यस्थपना, मध्यस्थपना नहीं है ये हमारा। हम विचार करके देखें, हम कल कहा था ना, विनम्रता चाहिए, विनय चाहिए। मध्यस्थता अपने मध्यस्थता के बिना विनय नहीं आएगी। जब तक निश्चय और व्यवहार में मध्यस्थता नहीं होगी तब तक विनय नहीं आएगी। हमको लगता है सुन लो, कैसे भी सुन लो, इसका अर्थ है कि निश्चय व्यवहार मध्यस्थता नहीं है। आप आप व्यवहार को व्यवहार रूप से नहीं जानते, निश्चय को निश्चय रूप से नहीं जानते। और जिसको निश्चय और व्यवहार मध्यस्थपना नहीं है उसको उपदेश के फल की प्राप्ति नहीं होती। ये आचार्य अमरचंद देव कह रहे हैं कि फल की प्राप्ति किसे होती है, कि फल की प्राप्ति उसी को होती है जो मध्यस्थता रखता है। जिसको मध्यस्थता नहीं है उसको फल की प्राप्ति नहीं होती। इसलिए वो मध्यस्थता चाहिए हमको, निश्चय और व्यवहार में मध्यस्थता। इसलिए यहाँ कह रहे हैं कि क्या कह रहे हैं यहाँ पे, व्यवहार निश्चयो या प्रबुद्धे तत्वेन भवति मध्यस्थता। और मध्यस्थ कौन होता है कि जिसने वस्तु स्वरूप से यथार्थ जाना है, जो व्यवहार में भी नहीं अटक रहा है, निश्चय में भी नहीं अटक रहा है, उसी ने वास्तव में निश्चय और व्यवहार को जाना है। और जिसे निश्चय व्यवहार को जाना है उसके मध्यस्थपना भी होता है, श्रोतापना भी होता है, उसको उपदेश के फल की प्राप्ति भी होती है और सब होता है। जिसके मध्यस्थपना पाया जाता है, जिसके मध्यस्थपना नहीं पाया जाता उसके फल की प्राप्ति नहीं होती।
इसलिए मध्यस्थपना चाहिए। इसलिए यहाँ कह रहे हैं पक्षपात रहित होना, पक्षपात रहित होना पड़ेगा हमें। हम निश्चय नय का पक्ष नहीं ले सकते, हम व्यवहार का पक्ष नहीं ले सकते, पक्षपात रहित होना होगा और पक्षपात रहित होकर मध्यस्थ होना होगा। पक्षपात रहित होना ही मध्यस्थ होना है। अब अभी हमें पक्ष है, अभी हमें एक पर्टिकुलर क्रिया का पक्ष है कि ये करते हैं बस हम। मीन्स वास्तव में हम यदि ऐसा कहें कि हम एक क्रिया के चक्कर में एक क्रिया को अच्छी और एक क्रिया को बुरी मानकर साधर्मी वात्सल्य को भी खत्म करने को तैयार हैं, इसका अर्थ मध्यस्थपना नहीं है अभी हमारे। मध्यस्थपना कैसा होना चाहिए? उस मध्यस्थपने में साधर्मी वात्सल्य आता है। अभी आएगी वात्सल्य की चर्चा, चर्चा करेंगे उसकी। मैं विचार करके देखें हम कि हम मध्यस्थपना है कि नहीं, हम श्रोता हैं कि नहीं, हम श्रोतापने के योग्य हैं या नहीं, हमें फल की प्राप्ति क्यों नहीं हो रही, हमें क्यों नहीं हो रही फल की प्राप्ति। वहां लिखा ना पंडित सदाशिव जी ने कि पचास पचास वर्ष हो गए, फल की प्राप्ति क्यों नहीं हो रही। मध्यस्थपना नहीं है, अन्य अनित्य अन्य अन्याय अनित्य बच्चे बच्चन का फल है, वहां लिखा है ऐसा। अब वो मत, अन्याय ये है कि मध्यस्थपना नहीं है, न्याय नहीं करते, अन्याय करते हैं, मध्यस्थपना नहीं है। अर्थात या तो एक का पक्ष लेते हैं या दोनों को एक जैसा मान लेते हैं। या तो निश्चय और व्यवहार में से किसी एक का पक्ष लेते हैं हम, ये अन्याय है हमारा, या फिर हमने दोनों को एक जैसा मान लिया। दोनों को एक जैसा मान लेना भी अन्याय है कि अरे जिनवाणी में दोनों कहें, दोनों को एक समान माने तो क्या परेशानी है, कि एक समान मानना भी अन्याय है। अन्याय अनित्य बच्चे बच्चन सिर्फ चरणानुयोग में नहीं लगेगा वो कथन, अन्याय अनित्य बच्चे बच्चन उसको द्रव्यानुयोग में भी लगाना पड़ेगा। अन्याय है ये हमारा कि हम एक पक्ष को ग्रहण कर लेते हैं या दोनों पक्षों को एक जैसा मान लेते हैं। ये भी ठीक है, ये भी ठीक है, लेकिन किसकी क्या उपयोगिता है, किसका कितना उपयोग है, क्या है, उसकी समझ नहीं है, इसलिए मध्यस्थपना नहीं आता। एक कारण। और दूसरा कारण है कि निश्चय और व्यवहार ने हमको कैसे लगते हैं, दोनों विरोधी से दिखाई देते हैं, दोनों हमको दिखाई देते हैं, कुछ अटपटी बातें कर रहे हैं निश्चय ने व्यवहार है, कुछ अटपटी बातें हैं दोनों की। तो अटपटी बातों के कारण हमको लगता है क्या ग्रहण करें, कैसे ग्रहण करें, क्या छोड़ें क्या नहीं छोड़ें, विचार करके देखें कि देखो वास्तव में क्या है, विरोध, विरोध क्यों लगता है। देखो हमको व्यवहार ने विरोध रूप नहीं लगता, निश्चय ने विरोध रूप लगता है ज्यादा। ऐसा क्यों लगता है? क्योंकि व्यवहार ने तो क्या करा, निश्चय का प्रतिपादन कर रहा है, निश्चय में हमको सहयोगी दिखता है व्यवहार ने, तो हम व्यवहार ने को तो पकड़ लेते हैं तुरंत। लेकिन वो निश्चय ने की जब बात आती है तो निश्चय ने क्या करता है, निषेध करता है बिल्कुल। निश्चय ने बिल्कुल मना कर देता है ये नहीं है, व्यवहार ने की बिल्कुल हटा देता है व्यवहार ने को, तो वो हमें थोड़ा लगता है अटपटा। व्यवहार ने अटपटा नहीं लगता हमको, निश्चय ने अटपटा लगता है ज्यादा, क्योंकि हमको लगता है कि अरे ये चीज सही नहीं है, ऐसे निषेध कर देना सही नहीं है।
ऐसा कह देना राग ही नहीं है, ऐसा कह देना तो गलत है। ये शायद ये ऐसा कह देना तो गलत है, राग ही नहीं है जी। तो हमको वो गलत लगता है, हमको निश्चय नय गलत लगता है व्यवहार की कंपैरिजन में ज्यादा। कि व्यवहार ने तो सपोर्टर है निश्चय नय का, निश्चय नय को सपोर्ट करता है व्यवहार नय। तो व्यवहार नय तो हमको मान लेते हैं, व्यवहार नय तो स्वीकार हो जाता है, हमको निश्चय नय स्वीकार नहीं होता, क्योंकि निश्चय नय उसका निषेध करता है। क्योंकि परेशानी क्या है, निश्चय और व्यवहार के बीच में दो संबंध हैं। निश्चय और व्यवहार के बीच में दो संबंध हैं। क्या संबंध हैं दो? निश्चय और व्यवहार के बीच में एक संबंध तो है प्रतिपाद्य और प्रतिपादक का, और एक संबंध है निषेधक और निषेध्य का, और दोनों ही संबंध एक साथ हैं। परेशानी क्या है हमारी, निश्चय और व्यवहार नय में दो संबंध हैं। निश्चय नय प्रतिपाद्य है और व्यवहार नय प्रतिपादक है। और दूसरा संबंध क्या है कि निश्चय नय निषेधक है और व्यवहार नय निषेध्य है। और ये दोनों ही संबंध एक साथ हैं निश्चय व्यवहार में। अलग अलग होते तो परेशानी नहीं थी हमें। हमें परेशानी क्यों है, मध्यस्थपना क्यों नहीं हो रहा निश्चय व्यवहार में? मध्यस्थपना इसलिए नहीं हो रहा है कि हम या तो एक संबंध को ग्रहण करते हैं, या तो प्रतिपाद्य प्रतिपादक को ग्रहण कर लेते हैं, या निषेध निषेधक को ग्रहण कर लेते हैं। लेकिन दोनों संबंधों को एक साथ ग्रहण करने वाला ही निश्चय और व्यवहार में मध्यस्थपना रख सकता है। अब या तो हम ये कहते हैं देखो व्यवहार नय हेल्पफुल है, व्यवहार नय निश्चय को बताने वाला है, व्यवहार नय निश्चय को बताने वाला है, या तो ये मान लिया हमने, या फिर क्या मान लिया, निषेध करता निषेध करता निषेध करता है, या ये मान लिया। दोनों दोनों जब तक नहीं मानता प्रतिपाद्य प्रतिपादक और निषेध निषेधक को, तब तक मध्यस्थपना नहीं आता। ये परेशानी, दो संबंध दोनों एक दूसरे के विरोधी जैसे संबंध है। दोनों संबंध कैसे हैं, एक निषेध करने वाला एक बताने वाला है, एक कह रहा है ऐसा और एक कह रहा है ऐसा नहीं है। ये दोनों संबंध एक साथ हैं, इसीलिए परेशानी खड़ी हो रही है। और इस परेशानी के कारण क्या हो रहा है, इस परेशानी के कारण मध्यस्थपना नहीं है। हम देखो लौकिक में तो मध्यस्थपना रखते हैं, लौकिक में तो हम मध्यस्थपना रखते हैं निश्चय व्यवहार में। ऐसा नहीं है देखो निश्चय नय ऐसा नहीं है सिर्फ आत्मा पे लगता है, निश्चय नय तो हर हर द्रव्य पे लगे, हर वस्तु पे लगेगा निश्चय और व्यवहार। कोई आत्मा पे नहीं लगता निश्चय व्यवहार, सब पे लगता है। भूतार्थ भी सब पे लगेगा, ऐसा नहीं आत्मा पे लगेगा। आत्मा के लिए आत्मा के भूतार्थ की बात है, औरों के लिए और के भूतार्थ की बात है। तो लौकिक में तो हम निश्चय और व्यवहार को भली भांति समझते हैं, भली भांति समझते हैं, लेकिन यहाँ भली भांति नहीं समझते।
यहाँ हम परेशान होते हैं निश्चय और व्यवहार में, क्योंकि वहाँ की बातें तो हमको लगती हैं इजी, और यहाँ की बातें हमको फिर लगती हैं कि नहीं। देखो वहाँ तो हम जैसे कहा जाए कि कपड़ा धोने के लिए क्या चाहिए, कि साबुन चाहिए, कपड़ा धोने के लिए साबुन लगाना पड़ता है कपड़े में। तो वहाँ हमको मध्यस्थपना है, हम साबुन का उपयोग भी करते हैं, अर्थात प्रतिपादन प्रतिपादक संबंध को भी स्वीकार करते हैं, और साबुन को हटाते भी हैं। कपड़े में साबुन को लगे नहीं रहने देते, हटाते भी हैं। निषेध निषेधक को भी मानते हैं और प्रतिपाद्य प्रतिपादक को भी मानते हैं एक साथ। प्रतिपाद्य प्रतिपादक को मानते हैं, इसीलिए साबुन का उपयोग करते हैं कपड़े में, कपड़े को साफ करने के लिए। और कपड़े में साबुन लग गया, कपड़ा साफ हो कब होगा? इस साबुन लगे रहने से कपड़ा साफ नहीं होगा। तो वहाँ निषेधक भी, निषेध निषेधक संबंध भी मानते हैं, भैया साबुन लगे मत रहो, साबुन को धो लो, अब इसको पानी में निकालो एक और बार, साबुन पूरा निकल जाना चाहिए इसमें से। मी निषेध भी मानते हैं और प्रतिपादक भी मानते हैं, दोनों संबंधों को एक साथ ग्रहण करते हैं, इसलिए हमारा मध्यस्थ बना है वहाँ पर। वहाँ हमें कंफ्यूजन नहीं है कोई, वहाँ हमको निश्चय और व्यवहार में कंफ्यूजन नहीं है, वहाँ हमको निषेध करने में कोई कंफ्यूजन नहीं है। लेकिन यहाँ हमको जब निश्चय की बात करते हैं और व्यवहार का निषेध करते हैं तो हमको कंफ्यूजन खड़े होते हैं, तो हमको फिर शंकाएँ खड़ी होती हैं, तो फिर हमको संदेह खड़े होते हैं कि यहाँ तो ऐसा लिखा, यहाँ तो ऐसा लिखा है। क्योंकि यहाँ यह जीव विचार वहाँ तो जानता है, वहाँ तो ये निश्चय को जानता है। वहाँ परेशानी क्या है कि वहाँ तो ये निश्चय को जानता है, उस धुले हुए कपड़े को जानता है जो साबुन से रहित है, उस धुले हुए कपड़े को जानता है, इसी निश्चय व्यवहार में मध्यस्थपना रख लेता है। और यहाँ ये निश्चय को जानता नहीं है, निश्चय को ना जानने के कारण मध्यस्थपना नहीं रखता, मध्यस्थपना नहीं रखता यहाँ पर। जैसे लौकिक में कोई भी एग्जाम्पल दिए जा सकते हैं, लौकिक में हम हर चीज में व्यवस्थित हैं। जैसे माँ बच्चे को जब कह रही होती है कि मर जा, हाथ पैर तोड़ दूँगी, उस समय मध्यस्थ बना है माँ के, निश्चय और व्यवहार का मध्यस्थ बना है। ऐसा विचार भी नहीं करती है वो। देखो मध्यस्थ पने का क्या अर्थ है, मध्यस्थ पने में वो ऐसा विचार भी नहीं करती है कि ये ये तो मैं व्यवहार से बोल रही हूँ और निश्चय से मैं ऐसा मान रही हूँ, ये तो मैं व्यवहार से बोल रही हूँ, ऐसा विचार भी नहीं आता व्यवहार निश्चय का। ये है निश्चय व्यवहार का मध्यस्थपना। हमको क्या लगता है ये क्रिया तो व्यवहार न्याय से है और ये क्रिया निश्चय न्याय से है, अर्थात मध्यस्थपना नहीं है अभी हमारा। उस माँ की तरह मध्यस्थपना होना चाहिए। जिस समय वो कह रही है कि हाथ पैर तोड़ दूँगी, उस समय भी वो अपने बेटे को राजा बेटा मेरा ही है, हाथ पैर तोड़ने के लिए नहीं है, ये इस बात का श्रद्धान बराबर रखे हुए है।
और बोल रही है, और विचार है नहीं निश्चय व्यवहार का। बोलते समय कोई विचार करता है ऐसा? माँ बोलती है कि व्यवहार ने ऐसे, मैं व्यवहार ने ऐसे बोल रही हूँ मैं, ये तो हाथ पैर तोड़ दूँगी, निश्चय ने ऐसे तो मैं ऐसा नहीं मानती। कि वहाँ विचार ही नहीं है निश्चय व्यवहार का। वो है वस्तु स्वरूप का निश्चय। तो रियल में पक्षातिक्रांत हो गई माँ, पक्ष पक्षपात से रहित हो गई वो माँ। अब उसको पक्ष नहीं है, व्यवहार निश्चय का पक्ष ही नहीं है कि वस्तु स्वरूप को जान लिया उसने। अब वो कथन कर रही है, हाथ पैर तोड़ दूँगी, नहीं तोड़ूँगी, जो भी कथन कर रही, कथन की जा रही है, वो विचार है नहीं। इसका नाम है निश्चय और व्यवहार का मध्यस्थपना। ऐसा मध्यस्थपना हो तो श्रोतापना शोभित होता है, उसको श्रोतापना सो अपने को प्राप्त होता है जिसके ऐसा मध्यस्थपना हो। मैं लौकिक में किसी भी कार्य में लगा लें, हम किसी भी कार्य में एस वाई जेड, प्रत्येक कार्य में हमको व्यवहार और निश्चय का भली भांति ज्ञान है और व्यवहार और निश्चय में मध्यस्थपना है। इसलिए लौकिक कार्य हम व्यवस्थित करते हैं, अच्छे से करते हैं, लेकिन यहाँ परेशानी खड़ी हो जाती है, यहाँ काम नहीं करते। क्यों? क्योंकि वो निश्चय को जानते नहीं है। निश्चय को जानते नहीं है तो या तो व्यवहार को उड़ा देते हैं, निश्चय को उड़ा देते हैं। जैसे देखो, एक बहुत सुंदर एग्जाम्पल जग दिया जाता है कि जो बादाम का पेड़ है उसको ही बादाम कहा जाता है व्यवहार से। जो बादाम का छिलका है उसको बादाम कहा जाता है, और नीचे से तो वो मिंगी ही बादाम है। नीचे से तो क्या बादाम है? मिंगी ही बादाम है। तो डॉक्टर कह डॉक्टर ने कहा कि भैया ताकत बढ़ाने के लिए बादाम का हलवा खाना। तो आज तक किसी ने छिलके का हलवा नहीं बनाया, आज तक किसी ने छिलके का हलवा नहीं बनाया कि देखो बादाम कह रहे हैं ना इसको भी, तो तो छिलके का हलवा उसने नहीं बनाया, इसका अर्थ है वो मध्यस्थ है। वो जानता है कि इसको हम बादाम क्यों कह रहे हैं और रियल में बादाम क्या है। वो वो वहाँ इस उलझन में नहीं पड़ता कि डॉक्टर ने तो कह दिया है बादाम का हलवा खाओ, लेकिन डॉक्टर ने ये तो बताया ही नहीं कि छिलके का खाएँ कि मिंगी का खाएँ कि पेड़ का बना के खाएँ हलवा, कि किसका हलवा बना के खाएँ, कि उसने तो ये कहा नहीं हमसे कि ये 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 उलझन नहीं है उसको। हमको ये उलझन है कि अरे कह तो रहे हैं राग ही नहीं है, लेकिन राग तो दिखाई दे रहा है, राग तो है। अब आचार्य ने ये तो बताया ही नहीं, आचार्य ने ये तो किया ही नहीं कि अब यहाँ में कंफ्यूजन खड़ा हो रहा है। तो आचार्य ने कहा कि राग नहीं है, तो हम फंस गए उसमें कि अरे राग तो दिखाई दे रहा है हमको, राग तो है, फिर ये राग किसको हो रहा है, फिर ये राग कौन कर रहा है। इन विचारों में फंसे, इसका अर्थ है हम निश्चय व्यवहार मध्यस्थ नहीं है, मध्यस्थपना नहीं है हमारा निश्चय व्यवहार, पक्ष है अभी हमें, अभी हमें पक्ष है, या तो हमें व्यवहार का पक्ष है, निश्चय का पक्ष है। एक तो वो है जो रागी मानते ही नहीं है, और एक वो है जो रागी ही मानते हैं।
और एक ऐसे हैं जो दोनों को मानते हैं कि रागी भी है और रागी भी नहीं है। तीनों प्रकार के जीवों को क्या कहा था कल? मूर्खों के सरदार। मूर्खों के सरदार हैं। मूढ़न में मुखिया, मूढ़न में मुखिया हैं वो, मूर्खों के भी मुखिया हैं, सरदार हैं मूर्खों के तीनों प्रकार के। अर्थात समझदार कौन है, बुद्धिमान कौन है कि जो निश्चय और व्यवहार में मध्यस्थ रखे। वाद विवाद खड़ा हो रहा है, इसका अर्थ है कि मध्यस्थपना नहीं है। निश्चय और व्यवहार संबंधित कथनों में, देखो कथनों में वाद विवाद करना अर्थात मध्यस्थपना नहीं होना। जहाँ कथनों में वाद विवाद होते हैं उसका अर्थ है कि मध्यस्थपना नहीं है अभी निश्चय और व्यवहार में, क्योंकि निश्चय को निश्चय रूप और व्यवहार को व्यवहार रूप ही मानना चाहिए। अब हम व्यवहार को छोड़ने तैयार नहीं है, हम व्यवहार को इसलिए कहा व्यवहार को निश्चय मान लेता है। जो व्यवहार को छोड़ने लायक नहीं है ना, वो निश्चय मान लेता है कि अरे देखो बादाम तो यही है, हम तो इसी को बादाम मानेंगे। तो जो बादाम छिलके को बादाम माने मानेगा वो तीन काल में मिंगी को प्राप्त नहीं कर सकता। तीन काल में प्राप्त नहीं करेगा वो मिंगी को, जिसने छिलके को ही बादाम मान लिया। अब वहाँ व्यवस्थित ज्ञान चाहिए। अरे वास्तव में तो देखो, व्यवहार की कीमत निश्चय से है, निश्चय के बिना व्यवहार की कोई कीमत नहीं है। व्यवहार की कीमत ज़ीरो है। छिलके वाले बादाम क्या भाव आते हैं? अस्सी सौ रुपए किलो। और मिंगी वाले, मिंगी मिंगी क्या भाव आती है? सात सौ आठ सौ रुपए किलो। क्यों? निश्चय की वैल्यू है, व्यवहार की वैल्यू नहीं है। और जो व्यवहार की अस्सी सौ रुपए किलो की वैल्यू है वो उस मिंगी के कारण है। निश्चय के सहित है तो उसकी वैल्यू है थोड़ी, वो जो वैल्यू है ना उसकी अस्सी सौ रुपए किलो की वैल्यू वो मिंगी के कारण है। मिंगी छिलके के बिना तो मिंगी की वैल्यू है ही। अर्थात व्यवहार का आश्रय लेने पर दो चीजें हैं। एक तो व्यवहार की कीमत निश्चय के कारण है, दूसरा व्यवहार का आश्रय लेने पर अपने ज्ञायक की वैल्यू घटती है। जब मिंगी बादाम के साथ है, मिंगी ने बादाम का आश्रय लिया हुआ है तो सौ रुपये किलो बिकती है, और जब आश्रय छोड़ देती है बादाम का तो आठ सौ रुपये किलो बिकती है। में उसकी वैल्यू घटती है, निश्चय की वैल्यू तो घटती है, इसलिए निश्चय तो मना करता है, निषेध करता है व्यवहार का, बुरा मुझे वैल्यू नहीं घटानी अपनी। निश्चय ने निषेध क्यों करता है? मैं दो संबंध बता रहा हूँ, प्रतिपादक प्रतिपादक, निषेध निषेधक का। निश्चय ने निषेध क्यों करता है? कहीं वैल्यू नहीं घटानी उसको अपनी, उसको आठ सौ में बिकना है।
और बादाम सपोर्ट क्यों करता है? क्योंकि मिंगी नहीं होगी तो मुझे खरीदेगा कौन, सौ में भी नहीं खरीदेगा मुझे कोई, छिलके को कौन खरीदता है। इसलिए व्यवहार ने सपोर्ट करता है मिंगी का, बादाम का छिलका सपोर्ट करता है मिंगी का, लेकिन मिंगी विरोध करती है छिलके का। और दोनों एक साथ हैं, दोनों ही संबंध एक साथ हैं। बादाम के छिलके का सपोर्ट करना और मिंगी का बादाम का निषेध करना, दोनों ही चीजें एक साथ विद्यमान है। अब वो तो एक साथ विद्यमानता है वो समझ में नहीं आ रही हमें, वो एक साथ विद्यमानता समझ में नहीं आ रही, इसलिए हमको परेशानी खड़ी हो रही है। ऐसे ही हमने यहाँ पर, यहाँ तो चलो बादाम और इसका हमने एग्जाम्पल लिया। देखो बादाम और एग्जाम्पल की बात है, यदि बादाम और मिंगी के एग्जाम्पल की, तो बादाम तोड़ने पर ही मिंगी प्राप्त होगी, ये बात तो सही है, लेकिन उस छिलके को कब तोड़ना ये भी पता होना चाहिए। अब इसने क्या पढ़ा कि भैया मिंगी प्राप्त करनी है हमें, तो हमें मिंगी चाहिए, हमें छिलके से क्या मतलब, तो तोड़ दो छिलके को, कि पहले बादाम को परिपक्व हो जाने दो, जब वो परिपक्व हो जाए तो तोड़ोगे तो मिंगी मिलेगी, पहले ही तोड़ लिया तो अंदर कुछ नहीं मिलेगा तुम्हें, अंदर कुछ नहीं मिलेगा पहले ही तोड़ लिया तो। उसको तोड़ना कब है ये भी पता होना चाहिए, कब तक रखना है ये भी पता होना चाहिए, और ये मिंगी नहीं है ये भी पता होना चाहिए, ये बादाम नहीं है ये भी पता होना चाहिए, कब तोड़ना ये भी पता होना चाहिए, कैसे तोड़ना ये भी पता होना चाहिए, तोड़ने की विधि, तोड़ने का समय सब पता होना चाहिए हमें। ऐसे ही व्यवहार ने को कब छोड़ना है ये भी पता होना चाहिए, और व्यवहार ने को किस प्रकार से छोड़ना है ये भी पता होना चाहिए, और व्यवहार ने को किस प्रकार से ग्रहण करना है ये भी पता होना चाहिए। ये पता नहीं है, इसका अर्थ है निश्चय व्यवहार का मध्यस्थ पना नहीं है। इसलिए यहाँ कह रहे हैं निश्चय व्यवहार का मध्यस्थ हुए बिना काम नहीं होगा। निश्चय व्यवहार में मध्यस्थपना नहीं है तब तक उपदेश के पूर्ण फल की प्राप्ति नहीं होती। कि प्रयोजन क्या है, हमें प्रयोजन नहीं पता, वहां परेशानी क्या हो रही है, बात वही आती है कि प्रयोजन वो भा, वो भाव नहीं पता हमें प्रयोजन क्या है। हमारा प्रयोजन छिलके से नहीं है, हमारा प्रयोजन तो मिंगी से है। अब छिलके का कितना प्रयोजन है, छिलका कितनी समय तक प्रयोजन होता है वो नहीं पता हमें। छिलके का भी प्रयोजन है अपना, व्यवहार न्याय का भी अपना प्रयोजन है। व्यवहार न्याय ऐसा नहीं है झूठा है, व्यवहार न्याय झूठा नहीं है, व्यवहार न्याय कोई झूठा नहीं है व्यवहार न्याय, लेकिन मिंगी की प्राप्ति के लिए छिलका झूठा है।
ऐसी भूतार्थ का आश्रय लेने के लिए तो अभूतार्थ झूठा है। लेकिन झूठा कब है, कैसे है, कहाँ है, कहाँ नहीं है, उन बातों की खबर हमको होनी चाहिए। नाव का एग्जाम्पल दिया था, नाव का एग्जाम्पल पहले दे दिया था कि ना नाव में कब बैठना, कहाँ तक बैठना, कैसे बैठना, कैसे नहीं बैठना, इन सब बातों का, ऐसी व्यवहार का आश्रय लेना, कब तक लेना, कहाँ पे लेना, किस प्रकार से लेना, ये हमको पता होना चाहिए। ये पता नहीं होगा तो मध्यस्थपना नहीं रहेगा। ये पता हमको नहीं होगा तो मध्यस्थपना नहीं रख पाएंगे हम अपना। जब हमें मिंगी की प्राप्ति करने का समय आ गया तो तोड़ कर अलग कर दो बादाम को, और जब तक नहीं आ रहा है मिंगी की प्राप्ति का समय, बाद छिलके को रखो अपने साथ। हम हम क्या करते हैं, हटाओ छिलके को, छिलके की क्या वैल्यू है, छिलके से क्या होता है, ताकत तो मिंगी से बढ़ती है, छिलके से कोई ना बढ़ती है। तो हमने छिलका हटा दिया, छिलका तोड़ दिया, और पता चला अंदर मिंगी बनी ही नहीं अभी अच्छे से। ये ये गलती हो रही है हमसे, इसलिए हमको मिंगी की प्राप्ति नहीं हो रही, अर्थात हमको वस्तु की प्राप्ति नहीं हो रही। यहाँ के शब्दों में कहें तो हमको उत्तम फल की प्राप्ति नहीं, पूर्ण फल की प्राप्ति नहीं हो रही। पूर्ण फल की प्राप्ति क्यों नहीं हो रही? क्योंकि फल लगने पर फल की प्राप्ति, मिंग की प्राप्ति होगी कब? जब हम व्यवहार ने को उचित समय पर छोड़ें। कि व्यवहार ने कब छोड़ना, कैसे छोड़ना, इसका हमें पता ही नहीं है। इसलिए मैंने कहा स्टार्टिंग में द्रव्यानुयोग चरणानुयोग मध्यस्थ होना चाहिए। कोई द्रव्यानुयोग को छोड़ देता है, कोई चरणानुयोग को छोड़ देता है। अब उसे यही नहीं पता है कि चरणानुयोग किस किस भूमिका में कितना रखना है, कैसे रखना है, क्या करना है, वो पता ही नहीं है। ना उसे चरणानुयोग का पता है। जो जिसको ज्ञान नहीं है ना, जो बादाम को छिलके को तोड़ देता है पहले ही, वो ना मिंगी का स्वरूप जानता है ना छिलके का स्वरूप जानता है। ऐसे ही जो व्यवहार ने को छोड़ देता है वो ना व्यवहार ने का स्वरूप जानता है, ना निश्चय का स्वरूप जानता है। दोनों का स्वरूप नहीं जानता। एक का स्वरूप जानने पर दूसरे का स्वरूप ऑटोमेटिकली समझ में आता ही आता है, तब दोनों का स्वरूप जानते हैं। नहीं तो फिर क्या करेंगे, कभी भी तोड़ दो, कभी भी, कभी भी कुछ भी कर दो, कि कभी भी कुछ भी करने के लिए नहीं है व्यवहार निश्चय नहीं। इसका नाम मध्यस्थपना नहीं है। मध्यस्थपना किसका नाम है? निश्चय को निश्चय रूप ग्रहण करना और व्यवहार को व्यवहार रूप ग्रहण करना, इसका नाम है मध्यस्थपना। ये कह रहे हैं यहाँ पे, क्या कह रहे हैं, क्योंकि देखो प्रयोजन पता हमको होना चाहिए जगत में। देखो मैंने कहा ना लौकिक में परेशानी क्यों नहीं है, क्योंकि लौकिक में हम प्रयोजन को जानते हैं। लौकिक में हम कोई भी कार्य बिना प्रयोजन के नहीं करते।
लौकिक में हमको पता है कहाँ कैसा प्रयोजन है हमारा, कहाँ किस प्रयोजन की प्राप्ति किस प्रकार से होगी, ये हमको पता है वहां पर। यहाँ हमको पता नहीं है, इसलिए हम यहाँ व्यवहार और निश्चय के जाल में उलझ जाते हैं और वहां हम इस जाल में उलझते नहीं है। इसका अर्थ है कि व्यवहार निश्चय ने कठिन तो नहीं है, जाल तो नहीं है, लेकिन हम निश्चय नय को जानते नहीं, और निश्चय नय जब व्यवहार नय का निषेध करता है तो वो हमको अच्छा लगता नहीं। जब निश्चय नय व्यवहार नय का निषेध करता है तो हमको अच्छा लगता नहीं, इसलिए हमको लगता है कि नहीं ये चीज सही नहीं है, ऐसा निषेध करना तो सही नहीं है, ऐसे निषेध कर देंगे तो कैसे काम चलेगा, ऐसे निषेध कर देंगे तो कैसे काम चलेगा। हमको यहाँ ऐसा लगता है कि नहीं, निषेध करने से काम नहीं चलेगा, ऐसा करने से काम नहीं चलेगा। इसका अर्थ है कि निश्चय और व्यवहार मध्यस्थपना नहीं है। इसलिए यहाँ कह रहे हैं कि, और कल कहा था ना यथा योग्य प्रवर्तन करना, यथा योग्य प्रवर्तन करना आया था कल इस शब्द नीचे, देखो इसमें टी भावार्थ में था ना नीचे। अतः पहले व्यवहार निश्चय को भले प्रकार जानकर पश्चात यथा योग्य इनका अंगीकार करना, पक्षपात नहीं करना, अंगीकार दोनों को करना है और यथा योग्य करना है। यथा योग्य करना है, जैसा है वैसा अंगीकार करना है। व्यवहार को व्यवहार रूप अंगीकार करना है और निश्चय को निश्चय रूप अंगीकार करना है। ऐसे ही जब तक निर्णय पूर्ण नहीं हो तब तक व्यवहार को छोड़ना तो नहीं, लेकिन व्यवहार को ही सब कुछ मत मान लेना। निर्णय करना वस्तु का, और वस्तु का निर्णय करने के बाद व्यवहार को, जब व्यवहार छूट जाता है तब भी छोड़ना नहीं पड़ता व्यवहार। जब व्यवहार छूट जाता है, जब उस भूतार्थ का आश्रय होता है तो उस रूप व्यवहार छूट जाता है, उस यथा योग्य व्यवहार छूट जाता है। यथा योग्य व्यवहार छूट जाता है अर्थात भूमिका अनुसार छूट जाता है। जिस भूमिका में जीव है उसके अनुसार छूट जाता है। चौथे गुण स्थान वाला उसके अनुसार व्यवहार रखेगा, पांचवें गुण स्थान वाला पांचवें के अनुसार रखेगा, छठे गुण स्थान वाला छठे के अनुसार रखेगा व्यवहार। छठे सातवें वाले का जो व्यवहार होना चाहिए वो व्यवहार रखेगा वो, पांचवें वाले का जो व्यवहार वो व्यवहार रखेगा। ऐसा नहीं अब तो भूतार्थ का आश्रय ले लिया छोड़ दो निश्चय को, अब तुमने भूतार्थ का आश्रय ले लिया ना, अब तो निश्चय को छोड़ दो, तो निश्चय व्यवहार मध्यस्थ बना नहीं है फिर ये कि कब क्या करना कैसे करना इसके पता नहीं है अभी, इसलिए निश्चय और व्यवहार में मध्यस्थ पना नहीं है और इसीलिए उत्तम फल की प्राप्ति नहीं होती। और उत्तम श्रोका श्रोता का लक्षण यहाँ पर कह रहे हैं, व्यवहार निश्चय को भले प्रकार जानकर पश्चात यथा योग्य इनका अंगीकार करना, पक्षपात नहीं करना।
यही उत्तम श्रोता का लक्षण है। इसी को उत्तम श्रोतापना शोभा देता है। उसके बिना जीव शोभापने को प्राप्त नहीं होता। शोभापने को श्रोतापने से शोभापने को प्राप्त नहीं होता। ये यहाँ कह रहे हैं, देखो ये इसी अनगा धर्ममत की गाथा जो ली थी, उसका मतलब यह है, यदि जिनमत में प्रवर्तन करना चाहता है, यदि तू जिनमत में प्रवर्तन करना चाहता है तो व्यवहार और निश्चय को मत छोड़। यदि निश्चय का पक्षपाती होकर व्यवहार को छोड़ेगा तो रत्नात्रय स्वरूप धर्म तीर्थ का अभाव होगा, और यदि व्यवहार का पक्षपाती होकर निश्चय को छोड़ेगा तो शुद्ध तत्व स्वरूप का अभाव होगा। तो तत्व स्वरूप का अभाव हो जाएगा शुद्ध, यदि निश्चय को छोड़ देगा तो निश्चय को छोड़ दिया तो वस्तु को छोड़ दिया, फिर तो निश्चय को छोड़ दिया तो वस्तु को ही छोड़ दिया, और व्यवहार को छोड़ दिया तो वस्तु तक। ये ऐसा है, यदि मार्ग को छोड़ेगा तो मंजिल पर नहीं पहुंचेगा, और मंजिल को छोड़ेगा तो मार्ग में अटका रह जाएगा। तो फिर उसको मार्ग भी नहीं कहेंगे फिर हम। फिर उसको मार्ग तो किसको कहा जाता है, मार्ग किसे कहते हैं कि मार्ग कहते हैं जो मंजिल पर पहुँचा है वो मार्ग है, उसके अलावा और कोई मार्ग नहीं है। उसके अलावा तो सभी कैसे हैं, मार्ग नहीं है। हमको जहाँ जाना है वहाँ के लिए जो मार्ग है वो मार्ग है, बाकी सब मार्ग है, बाकी और रास्ते नहीं है। रास्ता तो एक ही है जहाँ हमें मंजिल पर जाना है। तो यदि हमने मंजिल छोड़ दी तो अब ये रास्ता रास्ता नहीं रहा। तो इसलिए कह रहे हैं वो तीर्थ का अभाव हो गया। व्यवहार, यदि निश्चय का पक्षपाती होकर व्यवहार को छोड़ दिया, मार्ग को छोड़ दिया, तो तीर्थ का मंजिल का अभाव हो गया। धर्म तीर्थ में भी क्या है, मंजिल है मुख्य रूप से, मार्ग को तो व्यवहार से कहा जाता है तीर्थ, तो वो छूट जाएगा क्योंकि प्रतिपादन तो वही कर रहा था, बताने वाला तो वही था मंजिल को, तुमने बताने वाले को ही छोड़ दिया तो मंजिल नहीं मिलेगी फिर। और मंजिल को छोड़ दिया बताने वाले के चक्कर में तो भी मंजिल नहीं मिलेगी। दोनों ही सूरत में मंजिल नहीं मिलेगी। और तीसरे प्रकार के मूर्ख, मार्ग भी मंजिल है और मंजिल भी मंजिल है, उसको भी मंजिल नहीं मिलेगी। मंजिल किसको मिलेगी? जो यथा योग्य प्रवर्तन करेगा, मार्ग के साथ मार्ग का प्रवर्तन और मंजिल के साथ मंजिल का प्रवर्तन। मार्ग को मार्ग रूप से ग्रहण करेगा और मंजिल को मंजिल रूप से ग्रहण करेगा, उसी को मंजिल मिलेगी। तो इसलिए यहाँ कह रहे हैं उसी को फल की प्राप्ति होगी। ये यहाँ कह रहे हैं विचार करना, क्या कह रहे हैं, अतः पहले व्यवहार निश्चय को बड़े प्रकार जानकर पश्चात यथा योग्य इनका अंगीकार करना, पक्षपात ना करना, ये उत्तम श्रोता का लक्षण है। ये छोटा सा प्रश्न और दिया हुआ है आगे, उसको और पढ़ लेते हैं। जो निश्चय व्यवहार को जानने रूप गुण वक्ता के बतलाए थे वे श्रोता के बतला दिए तुमने, तो वो निश्चय ने का क्या था वो होना चाहिए, वो निश्चय ने का क्या था ये होना चाहिए। तो विशेषता क्या हुई वक्ता और श्रोता में?
वक्ता और श्रोता में विशेषता क्या हुई? तो कल ये बात तो कही थी हमने, श्रोता ही वक्ता होता है, अच्छा श्रोता ही अच्छा वक्ता बनता है। तो वास्तव में तो वक्तापना श्रोतापने में ही है, वक्तापना छुपा हुआ है श्रोतापने में ही। लेकिन यहाँ कह रहे हैं विशेषता क्या है वक्ता और श्रोता में। फिर आपने उसका लक्षण ही वही बताया, मुख्य लक्षण तो उसका भी यही बताया था, एक ही तीन लक्षण बताए थे, लेकिन मुख्य लक्षण तो एक ही बताया था उन तीनों में से, निश्चय व्यवहार का ज्ञाता होना चाहिए। और यहाँ पर श्रोता के लक्षण में ही बता रहे हैं निश्चय व्यवहार का ज्ञाता होना चाहिए। तो विशेषता क्या हुई कि जो गुण आधिक्य रूप से वक्ता में हो वही गुण हीनता रूप से थोड़े अंशों में श्रोता में भी होना चाहिए। जो गुण आधिक्य रूप से वक्ता में हो वही गुण हीनता रूप से थोड़े अंशों में श्रोता में भी होना चाहिए। यदि श्रोता में नहीं हो तो फिर वो काम ही काम नहीं चलेगा। चाहिए दोनों में वो गुण, थोड़ा अधिकता हीनता का फर्क हो सकता है, लेकिन गुण तो बराबर चाहिए। वो गुण वक्ता में भी चाहिए और श्रोता में भी चाहिए। वक्ता में नहीं होगा तो वक्ता समझा नहीं पाएगा, और श्रोता में नहीं होगा तो श्रोता समझ नहीं पाएगा। वक्ता को समझाना है और श्रोता को समझना है, इसलिए दोनों के ये गुण पाना पाया जाना चाहिए, निश्चय और व्यवहार का ज्ञाता होना। ये निश्चय व्यवहार का स्वरूप हमको भली भांति समझना चाहिए और उस पर विचार करना चाहिए वास्तव में क्या है। कल मैंने कहा था उलझने हैं बहुत, जितनी उलझने हैं वो उलझने निश्चय व्यवहार को ना जानने के कारण है बस। निश्चय व्यवहार का स्वरूप जानने पर कोई भी उलझन नहीं है, कोई भी उलझन नहीं, कैसी भी उलझन नहीं है, किसी भी प्रकार की उलझन नहीं है निश्चय व्यवहार का स्वरूप भली भांति जानने पर। जितनी भी टेंशन है, जितनी भी जो जो भी परेशानियां हैं, जितना भी दुख है, वो इसी इसी के लिए निश्चय व्यवहार को नहीं जानते। जितना भी दुख है हमारा, जितनी भी टेंशन है हमारी, निश्चय व्यवहार को ना जानने के कारण है। जितना भी जो कुछ भी है वो सब निश्चय व्यवहार को ना जानने के कारण है। संसार ही निश्चय व्यवहार को ना जानने के कारण है। निश्चय व्यवहार को जानने पर संसार का अभाव ही होता है। विचार करना तो क्या कह रहा है यहाँ, जो गुण आधिक्य रूप से वक्ता में हो वही गुण हीनता रूप से थोड़े अंशों में श्रोता में भी होना चाहिए। इस प्रकार वक्ता और श्रोता का वर्णन किया है। अब ग्रंथ करेंगे प्रारंभ। अब अब ग्रंथ का वर्णन करते हैं, ये लिखेंगे आगे। अब वर्णन करते हैं ग्रंथ का। यहाँ तक तो भूमिका बताई है हमने कि ग्रंथ कैसा होता है, वक्ता कैसे होते हैं, श्रोता कैसे होते हैं। तो पंडित टोडरमल जी की शब्द है, पंडित टोडरमल जी का पहले अधिकार का, उचित शास्त्र को उचित वक्ता होकर व उचित स्रोत उचित उचित वक्ता होकर बांचना और उचित श्रोता होकर सुनना चाहिए।
तो इसलिए वक्ता श्रोता का स्वरूप बताया है कि हम पहले निर्णय करें कि हम श्रोतापने के अधिकारी हैं कि नहीं, हम वक्तापने के अधिकारी हैं कि नहीं, ये ग्रंथ उचित है कि नहीं। तीनों का विचार करें, अभ्यास तब करना चाहिए, तीनों का बराबर विचार करने के बाद ग्रंथ का अभ्यास करना चाहिए। ऐसा नहीं किसी से भी सुन लिया, कुछ भी सुन लिया, कैसा भी सुन लिया। पहले सुनने से पहले तीन बातों का विचार होना चाहिए, क्या सुन रहे हैं, किससे सुन रहे हैं और कौन सुन रहा है। जिसको सुन रहे हैं वो सुनने योग्य है कि नहीं, जो सुना रहा है वो सुनाने योग्य है कि नहीं, और मैं सुन रहा हूं मैं सुनने योग्य हूं कि नहीं। पहले इन तीन बातों का विचार करके ही अभ्यास करना चाहिए। इसलिए ग्रंथों में इन तीन बातों की चर्चा ग्रंथ प्रारंभ करने से पहले मुख्य रूप से आती है। विचार करना, कल से ग्रंथ प्रारंभ करेंगे। बहुत सुंदर श्लोक है अगला, उस श्लोक की चर्चा करेंगे कल हम कि क्या है वास्तव में पुरुषार्थ सिद्धि उपाय, उसकी चर्चा हम कल करेंगे। विचार करना, हम सब भी निश्चय और व्यवहार के ज्ञाता बने, निश्चय व्यवहार के सबको भली भांति समझे। मैंने कहा कठिन नहीं है, कठिन लगता है, कठिन है नहीं, है बहुत सरल। निश्चय व्यवहार का स्वरूप समझना बहुत सरल है और मध्यस्थपना होना बहुत सरल है, वो माध्यस्थ भाव होना बहुत सरल है। निश्चय व्यवहार माध्यस्थ भाव होने पर, इसलिए कहा स्वादवाद से हल हो सकता, हर विवाद का हल हो सकता स्वादवाद के द्वारा। कि हर विवाद का हल है, हर विवाद का, जगत के जितने भी विवाद हैं, जितने भी विवाद, चाहे वो लौकिक विवाद हो, चाहे वो धार्मिक विवाद हो, हर विवाद का हल है स्वादवाद में। ऐसा नहीं इस विवाद का हल नहीं है स्वादवाद में। कोई सा विवाद हो जगत का, सारे विवादों की दवा है स्वादवाद। लेकिन मध्यस्थपना चाहिए, मध्यस्थपना नहीं होगा पक्ष, इसलिए कहा ना हटाग्रही नहीं होना चाहिए। हठाग्रह का नाम लिया था ऊपर, हठाग्रही नहीं होना चाहिए। हठाग्रही होगा तो पक्षपात करेगा, हठाग्रही नहीं होना चाहिए। हठाग्रह छोड़ने पर ही श्रोतापना शोभा देगा। हठाग्रह यदि है हमको, किसी भी बात का हठाग्रह है यदि हमको, तो फिर श्रोतापना शोभा नहीं देता। हठाग्रह छोड़ना पड़ेगा। क्या कह रहे ऊपर लिखा था ना, व्यवहार निश्चय को जानकर एक पक्ष का हठाग्रही ना होने का गुण मुख्य रूप से होना चाहिए। हठाग्रह नहीं होना चाहिए, हठाग्रह है तो श्रोतापना नहीं है। विचार करना, हम सब भी ऐसा निर्णय करके मोक्ष मार्ग में परिवर्तन करें, वस्तु स्वरूप को जानें और मोक्ष मार्ग में परिवर्तन करते हुए निकट काल में सिद्धों के बीच जाकर विराजमान हो। इसी मंगल भावना के साथ अभी की बात को यहाँ विराम देते हैं। कोई शंका हो आपकी तो पूछ सकते हैं, क्योंकि आदमी बोलता ही बोलता गया, कुछ पूछा नहीं मैंने आप लोगों से, तो कोई शंका हो तो पूछ सकते हैं आप।
वाणी स्तुति करते
ये तो बात समझ में आई
हाँ।
कि अपन स्वाध्याय करते हैं ना तो पूजा का निषेध करने में आ जाता है, लगता है स्वाध्याय कर लो, समय थोड़ा है, पूजा में टाइम लगेगा। पूजा में भी तो स्वाध्याय होती है, तो ऐसा अच्छा लगा सुन के।
नहीं तो हमको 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 ये लगता है कि पूजन करने, हमको क्या लग रहा है वहां पे, देखो मैं बता दूं, हमको ये- ऐसा लग रहा है कि पूजन करना स्वाध्याय नहीं है, हमको ये लग रहा है। लेकिन पूजन करना भी स्वाध्याय है। पूजन करना भी स्वाध्याय है, पूजन करने में भी अध्ययन स्वयं का हो रहा है।
नहीं जैसे कि
अरे देव भक्ति करना भी स्वाध्याय है, गुरु भक्ति करना भी स्वाध्याय है।
पूजा में स्वाध्याय ये सही है।
हमने स्वाध्याय पर्टिकुलर क्रिया का नाम समझा हुआ है, उसका नाम स्वाध्याय नहीं है। हमने ग्रंथ पढ़ने का नाम स्वाध्याय समझ लिया है, ग्रंथ पढ़ने का नाम स्वाध्याय जिनवाणी में कहीं नहीं लिखा है। स्वयं के अध्ययन का नाम है। स्वयं का अध्ययन आप पूजन करते समय भी कर सकते हो, देवसार गुरु की भक्ति करते समय भी कर सकते हो। अब यहाँ क्रिया का निषेध कर दिया ना हमने, तो क्रिया का निषेध कर दिया, इसका अर्थ है मध्यस्थपना नहीं है हमें। यदि हमने हम यदि हमने उस क्रिया का निषेध कर दिया, यदि हमारी मान्यता में निषेध है क्रिया का, हमारी मान्यता में उस क्रिया का निषेध है, तो फिर हम मध्यस्थपना नहीं है हमारा निश्चय और व्यवहार में, क्योंकि हमने व्यवहार को व्यवहार रूप से नहीं जाना।
नहीं जैसे नहीं मेरा प्रश्न ये ये उठा कि जैसे कि पूजन में भी है तो स्वाध्याय की भाव, उसमें भी स्वाध्याय है, है ना? चाहे पूजन करो, भक्ति करो, कुछ भी करो, तो अगर हम अगर स्वाध्याय ही करते हैं केवल, तो वो क्या अधूरा मानेंगे उसको क्या हम?
हाँ। नहीं बिल्कुल अधूरा मानेंगे, अधूरा अधूरा ऐसा मानेंगे। देखो,
अच्छा।
आप खाना क्यों खाते हैं? पेट भरने के लिए। पेट भरने के लिए खाते हैं ना। तो पेट भरने के लिए रोटी खाओ, चाहे बाटी खाओ, चाहे पकवान खाओ, चाहे कुछ भी खाओ, पेट ही तो भरता है ना सबसे।
आवाज चली गई आपकी।
तो फिर आप डेली डेली रोटी रोटी खाओ, पकवान मत बनाया करो आप कभी भी, क्योंकि पेट ही तो भरना है।
आवाज जा रही है आपकी।
पेट तो उससे भी भर जाता है। पेट तो एक एक चीज से भर जाता है, और बाकी चीजें क्यों बनाते हैं हम?
आवाज चली गई आपकी।
बाकी चीजें क्यों बनाते हैं? अरे आज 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 ये, कल ये वाली, कल ये वाली दाल बनाई थी, आज ये वाली दाल बना लो, क्यों चेंज कर रहे हो दाल आप?
मेरी तो आवाज तो आ रही बराबर, तुमको नहीं आ रही है। हमको तो आवाज आ रही है।
आपने दाल चेंज क्यों की? कल ये वाली दाल बनाई थी, आज ये वाली दाल बनाओ। पेट भर पेट भरने के लिए खा रहे हो ना आप, तो पेट तो सब उस दाल से भी भर जाएगा। वो दाल आज बन जाएगी तो क्या परेशानी है, पेट तो भर जाएगा ना वो दाल से भी आज। लेकिन चेंज क्यों करते हैं हम? डेली सब्जी चेंज करते हैं, कभी पकवान बना लिए बीच में, कभी पकौड़े बना लो, कभी ये बना लो, कभी ये, क्यों क्यों चेंज कर रहे हैं हम? तो पेट तो भरना है ना, पेट तो ऐसे ही यदि आप ये कहो कि इस इसी में तो साध्य हो रहा है, तो फिर यही करो ना, पेट भी तो पेट ही तो भर रहा है ना, तो पेट रोटी बनाओ खाली आप, और डेली एक ही सब्जी बनाओ। जैसे वहां हमको एक ही सब्जी, एक ही सब्जी डेली बनेगी, सब्जी खाने में उत्साह नहीं होगा, इसलिए हम डेली एक ही काम करते रहेंगे तो उत्साह नहीं होगा हमारा।
इस इसलिए हमारा उत्साह ढीला पड़ता है। इसलिए उस उस और उस उत्साह में ही जिनवाणी का अभिनय अधिक भी हो जाती है, अनुत्साह में अभिनय अधिक भी हो जाती है। तो जैसे वहां हम चेंज करते हैं, मैं कहा ना लौकिक में होशियार हैं, लौकिक में हम हर चीज में होशियार हैं, लेकिन यहाँ हम जो जितने भी हैं, आपके लिए नहीं कह रहे, आप सबके, हम सबकी बातें हैं, हम सब यहाँ पर तर्क लगाते हैं। हम ये तर्क लौकिक में नहीं लगाते। जितने भी तर्क लगाते हैं, चाहे वो निश्चय व्यवहार का हो, चाहे वो किसी चीज का तर्क हो, जितने भी तर्क हैं वो सारे तर्क हम यहाँ लगाते हैं, लौकिक में तर्क नहीं लगाते। इसलिए हमारा लौकिक का व्यवहार बहुत ईजिली चलता है और मोक्ष मार्ग हमारा चल नहीं पाता, क्योंकि यहाँ हम तर्क लगा देते हैं, ऐसा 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 तर्क लगा दिया हमने। जैसे लौकिक में हम तर्क नहीं लगाते, वैसे यहाँ भी बिना तर्क के निर्णय होगा तो तर्क नहीं लगेगा। वहां हमको निर्णय है, यहाँ हमको निर्णय नहीं है। इसीलिए क्योंकि यदि ऐसा होता, जब स्वाध्याय ये सब कुछ ऐसा होता, तो फिर आचार्य छह आवश्यक नहीं कहते, बोलते एक ही आवश्यक है, श्रावक का स्वाध्याय करो, बाकी पांच आवश्यक क्यों बताते फिर? यदि आचार्य, यदि एक ही आवश्यक सफिशिएंट होता, एक ही आवश्यक से काम हो जाता, तो छह आवश्यक कहने की क्या आवश्यकता थी? इतना लिखना पड़ा, छह आवश्यक के नाम लिखने पड़े, आचार्य फ्री नहीं बैठे आचार्य, उनके पास फ्री फोकट का टाइम नहीं है उनके पास कुछ भी कहने का। जो भी कहा है प्रयोजन से कहा है, बिना प्रयोजन के ये शब्द नहीं लिखा जिनवाणी में। तो छह आवश्यक कहे हैं, तो छह आवश्यक करने का भी प्रयोजन है अपना, और छह आवश्यक में से कोई भी आवश्यक छोड़ने योग्य नहीं है। और वो आवश्यक तभी होंगे जब नित्य व्यवहार का मध्यस्थपना होगा, तो नहीं छूटेंगे वो।
अच्छा अच्छा मैं अच्छा कुछ लोग जाप बहुत देते हैं, आधा आधा घंटा जाप दे रहे हैं, एक घंटा जाप दे रहे
है? देखो, मैं अब उस तरफ नहीं जा रहा हूं, अब उसमें विवेक चाहिए अपना, मैं ये नहीं कह रहा हूं हर चीज में विवेक चाहिए।
हैं।
अब ऐसा कोई ना पूजन कर रहे हैं और कोई तुम तक मुझको मेरी मेरी संपत्ति आज कहाँ चक्रवर्ती संपदा कहाँ से, तो ऐसे तो वो फिर वो वो स्वाध्याय नहीं है, फिर वो क्रिया स्वाध्याय नहीं है, फिर वो क्रिया स्वाध्याय नहीं है। उसमें विवेक चाहिए अपना, षट आवश्यक करते हुए विवेक चाहिए अपना। बिना विवेक के षट आवश्यक नहीं होंगे, और षट आवश्यक छोड़ोगे तो भी कार्य नहीं होगा, तो फल की प्राप्ति नहीं होगी। ये यहाँ आचार्य देव कह रहे हैं, विचार करना। निज निधि निज में बताई, यह अनंत उपकार है।
अनंत।